हेलो, फर्स्ट trimester यानी कि पहले तीन महीने pregnancy के, और इन तीन महीनों में आपको क्या सेफ्टी मेजर्स लेने हैं, क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। pregnancy एक ऐसा टाइम पीरियड रहता है, खासकर फर्स्ट थ्री मंथ्स जब मिसकैरेज होने के चांसेस मैक्सिमम रहते हैं। हमें सब जगह से इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं कि क्या चीज़ हमें करनी चाहिए या क्या नहीं, और इसकी वजह से कहीं ना कहीं हम लोग कंफ्यूज रहते हैं या डरे हुए रहते हैं। आज हम बात करेंगे कि फर्स्ट थ्री मंथ्स में ऐसे क्या सेफ्टी मेजर्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, और इसको ध्यान रखते हुए अगर हम चलते हैं तो हमारे थ्री मंथ्स ईजिली निकल सकते हैं। तो सबसे पहला एरिया जो है जहाँ पे मैं मैक्सिमम इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं वो है फूड को लेकर के। हमें फूड में जहाँ तक हो सके रॉ फूड कंज्यूम नहीं करना है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उन्हें कच्चे अंडे खाना, फ़िश खाना कच्ची या रॉ मीट को कंज्यूम करना उसे अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इससे सैल्मोनेला, लिस्टीरियोसिस या सीवियर फूड एलर्जीज हो सकती है, जिससे फिर आगे मिसकैरेज होने का रिस्क रहता है। और जो लोग वेजिटेरियंस हैं वो जब भी फ्रूट्स या सैलड्स खाते हैं उन्हें इंश्योर करना है कि फ्रूट सैलड्स या जो वेजिटेबल्स हैं वो अच्छे से धुली हुई हों। और अगर आप स्प्राउट्स खाते हैं तो कच्चे स्प्राउट्स खाने की बजाय आप उन्हें हल्का स्टीम कर सकते हैं या माइक्रोवेव कर सकते हैं, ताकि उससे होने वाले इन्फेक्शन या क्रैम्प से हम बचा बच सकते हैं। टी कॉफ़ी के अगर आप शौकीन हैं तो टी में होता है टेनिन और कॉफ़ी में होता है कैफीन। अगर हम इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो ये बच्चे को भी नुकसान पहुंचा सकता है, मिसकैरेज के चांसेस बढ़ा सकता है, और नहीं तो ये आपको नोजिया यानी कि जी मितलाने की तकलीफ़ को बढ़ा सकता है, एसिडिटी बढ़ा सकता है, और इसके ज़्यादा सेवन करने से बॉडी में आयरन की भी कमी हो जाती है, जिसकी वजह से अनीमिया की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो जहाँ तक हो सके आप टी कॉफ़ी का जो इंटेक है उसे एक कप से ज़्यादा दिन भर में आपको नहीं रखने का है। अल्कोहल और स्मोकिंग, जैसे ही आपको पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट हैं, आपको इमीडिएटली इसका इस्तेमाल करना एकदम बंद कर देना चाहिए। आइडियली तो pregnancy प्लान करते टाइम ही आपको अल्कोहल और स्मोकिंग को टोटली छोड़ देना चाहिए, लेकिन अगर किसी वजह से ऐसा नहीं हो पाया है तो pregnancy डायग्नोस होते ही आपको अल्कोहल और स्मोकिंग कम्प्लीटली बंद करना है, क्योंकि अल्कोहल के इस्तेमाल से फीटल अल्कोहल सिंड्रोम करके एक बीमारी या स्मोकिंग के इस्तेमाल से भी बच्चे को डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, मिसकैरेजेस हो सकते हैं, बच्चे में कुछ बनावटी खराबी आ सकती है, और स्मोकिंग के इस्तेमाल से, एक्सेसिव अल्कोहल के इस्तेमाल से आपको गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स की वजह से एसिडिटी बढ़ सकती है, आपके मूड स्विंग ज़्यादा आ सकते हैं। तो अल्कोहल और स्मोकिंग को आपको कम्प्लीटली बंद करना है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि ये फ्रूट्स खाना है, ये नहीं खाना है। कोई भी फ्रूट्स हैं जो रीजनल हैं, आपके यहाँ पे ईज़िली अवेलेबल हैं, आप अच्छे से धुले हुए हैं, आप उसको मॉडरेशन में खा सकते हैं। लेकिन कुछ फूड ऐसे होते हैं जिसका इस्तेमाल करने से नोजिया या एसिडिटी बढ़ सकती है, तो खाली पेट आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। वो होते हैं सिट्रस फ्रूट्स, तो ऑरेंजेस हैं, आंवला है, इनको इस्तेमाल आप खाली पेट नहीं करेंगे।
अक्सर first three months of pregnancy में जी मितलाने की या एसिडिटी की तकलीफ़ बहुत ज़्यादा रहती है, तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि सुबह उठते ही बिना ब्रश के आप रात के भीगे हुए बादाम, किशमिश या अंजीर खा सकते हैं, या कभी आप पार्ले जी या मैरी का एक बिस्किट खा सकते हैं, या टोस्ट विद जैम खा सकते हैं। उसके बाद आप हल्का वॉक करिए और उसके बाद आप अपना ब्रशिंग करेंगे। कोई भी तेज़ जो स्मेल है, जहाँ पे कोई कॉस्मेटिक की, परफ्यूम्स की, खाना बनने की, तो उस स्मेल से आपको दूर रहने का है। और जहाँ तक हो सके आपको अपने को अच्छे से हाइड्रेटेड रखना है, तो पानी अच्छे से पीना है, लेकिन कभी भी खाली पेट पानी, नारियल पानी या जूसेस का इस्तेमाल नहीं करना है। सेकेंड एरिया है ट्रैवल। जहाँ तक हो सके आपको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल या वो ट्रैवल जिससे आपको थकावट हो रही है आपको अवॉइड करना है। शॉर्ट ट्रैवल्स आप कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी वजह से आपको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है तो बिना अल्ट्रासाउंड कराए आप ट्रैवल नहीं करेंगे। अपनी मेडिकेशंस आपको बराबर से लेनी है। फर्स्ट थ्री मंथ्स में सिर्फ जो ज़रूरी मेडिकेशन होती है वो वो होती है फॉलिक एसिड की। इसके अलावा अगर आपको कोई भी मेडिसिन लेनी है तो आप बिना डॉक्टरी सलाह के नहीं ले सकते हैं। कभी कभी अगर हेडेक हो रहा है, थोड़ा सा बुखार लग रहा है या हल्का बॉडी एक हो रहा है तो आप पैरासीटामोल, प्लेन पैरासीटामोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा कोई भी दवाइयाँ अगर आप पहले से ले रहे हैं या नई लेनी स्टार्ट कर रहे हैं तो बिना डॉक्टर की एडवाइस के आपको कोई भी मेडिसिन नहीं लेने का है। इसके अलावा रहता है एक्सरसाइजेस। एक्सरसाइजेस pregnancy में डेफिनेटली करी जा सकती है। अगर आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो जो भी एक्सरसाइजेस आप पहले कर रहे थे उसे आप कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखने लायक बात यह है कि कोई भी नई एक्सरसाइजेस आप स्टार्ट नहीं करेंगे, कोई ब्रिस्क एक्सरसाइज नहीं करेंगे। ऐसी एक्सरसाइजेस जिसमें आपको झटका लग सकता है, आप गिर सकते हैं, इन वजह से फिर मिसकैरेज भी हो सकते हैं, तो इस तरीके की एक्सरसाइजेस आपको अवॉइड करनी है। अदरवाइज़ बेड रेस्ट करना भी pregnancy के पहले तीन महीनों में रिस्की होता है, तो आपको बेड रेस्ट भी नहीं करना है। अगर आप एक वर्किंग वुमेन हैं तो आप अपना काम भी कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आपकी pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, लेकिन काम करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी अगर प्रोलॉन्ग्ड सिटिंग, लंबे टाइम तक बैठना हो रहा है तो आप बीच बीच में उठ करके एक वॉक ज़रूर लेंगे। अगर वो पॉसिबल नहीं है तो डोनट पिलो का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बीच में लाइट स्ट्रेचिंग कर सकते हैं और अपने खाने पीने का ध्यान आपको ज़रूर रखने का है। और सबसे लास्ट में कि first three months of pregnancy में दो अल्ट्रासाउंड कराने बहुत ज़रूरी होते हैं। एक तो शुरुआत में जिसमें हमें ये पता चलेगा कि कहीं एक्टॉपिक तो नहीं है, pregnancy हेल्दी है या नहीं, सिंगल है या मल्टीपल pregnancy है, हार्ट बीट आया है कि नहीं। और दूसरा एंड ऑफ फर्स्ट trimester या अर्ली सेकेंड trimester में, यानी कि 11 टू 14 वीक्स के बीच में जब हम एक एंटी स्कैन करते हैं ये जानने के लिए कि बच्चे में कोई मेजर क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स तो नहीं है।
तो ये सेफ्टी मेजर्स अगर हम first three months of pregnancy में लेते हैं तो हमारी pregnancy बहुत ही अच्छी निकल सकती है। इसके अलावा सबसे लास्ट में आपको ध्यान रखना है कि कोई भी वार्निंग सिम्टम्स अगर आपको दिख रहे हैं कि आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा उल्टी या चक्कर आ रहे हैं, ब्राउनिश डिस्चार्ज हो रहा है वजाइना से, या ब्लीडिंग हो रही है, कोई फीवर आ रहा है, कोई फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज है वजाइना से, बॉडी में कोई रैशेज आ रहे हैं, तो ये वार्निंग साइंस हैं, आपको इमीडिएटली जा कर के डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है।